मस्तों दोस्तों हमारे फासुमा किचन चनल में आपका स्वागत है आज हम आपको बताने वाले हैं भेंडी के क्या-क्या फाइदे होते हैं और भेंडी में किस तरीके के गुन होते हैं भेंडी का पानी भी शरीर के लिए बहुत उपियोगी है तो आईए आज हम जानते हैं कि भेंडी का पानी कैसे करेगा शुगर से लेकर कोलेस्टरॉल तक का इलाज भेंडी को हर मोसम में उगाया जाता है और खाया जाता है भेंडी को कई तरीकों सो इस्तिमाल किया जाता है जैसे कि सबजी में भेंडी का अचार भी बनाया जाता है सूप में भी भेंडी का इस्तिम बढ़ गई है जबसे कि इसका आचार बनना शुरू हुआ है बेंडी का तेल भी निकाला जाता है तो आईए हम आपको बताते हैं कि बेंडी का पानी किस तरीके से बनाया जाता है हमने एक बर्तन ले लिया है इसमें हम दालेंगे एक ग्लास पानी अब हमने दो भेंडी ली है भेंडी को हम इस तरीके से पीछे से और आगे से कट कर देंगे और भेंडी में एक चीर लगा लेंगे इस तरीके से चीर के हम पानी में दाल देंगे दूसरी भी भेंडी को हम इस तरीके से आगे पीछे से काटके एक चीर करके पानी में दाल देत अब हम इस पानी को ढखक कर रख देते हैं पूरी रात के लिए इसे आप रखिए शाम से भीगा देना है आपको तो इसे कम से कम दस से बारा घंटे आप रखिए काफी अच्छा इसको परिणाम मिलेगा अब हम ढखकन हटा कर भेंडी को पानी से इस तरीके से निकाल लेंगे ताकि इसका पूरा रस पानी में अच्छे से निकल जाए भेंडी को अलग कर देंगे हम अब हमने एक ग्लास लिया है इसमें हम च्छनी रख देंगे और इस पानी को हम च्छनी से च्छान लेंगे पानी को हमने पूरा च्छान लिया है अब हमने भेंडी का पानी यहाँ पर बना के तयार किया है तो इस पानी के अब हम आपको फाइदे बताते हैं इस पानी को सुब़ सुब़ खाली पेट पीने से आप सैक्डो रोगों से मुख्त रह सकते है आईरवेद ने भी भेंडी के पानी को कोलेस्टरोल, रिदे रोग और डाइबेटीस के लिए तो एक वरदान माना जता है भेंडी में प्रोटीन, वसा, रेसा, कार्बोहाइट्रेक, कैल्शियम, फॉस्पोरोस, पोटेशियम, मैगनेशियम, सोडियम और तामबा पाया जता है डाइबेटीस में भेंडी को चिकित सक भी बहुत फाइदे में मानते हैं ग्लुकोस को बलड में गुलने की प्रक्रिया को धीमा करता है भेंडी का पानी, जिससे आपके बलड में शुगर लेवर घटता है किडनी के रोगों में भी भेंडी का पानी बहुत लावकारी है, इसका नियमित सेवन करने से वजन घटने में भी आसानी होती है बेंडी का पानी पीने से शरीर स्वस्त रहता है, बेंडी पौश्टिक तत्वों का भंडार है, इसलिए इसके पानी से शरीर को कई तरह के लाब मिलते है बेंडी बहुती गुनकारी और फाइदे में सबजी है हमारे लिए, आप बेंडी का उपयोग जरूर कीजिए खाने में और इसका पानी भी आप यूज कीजिए, इसका पानी भी पीजिए और रोगमुक्त शरीर रखिए अपना तो हमने आपको बेंडी के गुन और फाइदे दोनों ही बता दिये हैं, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे फासुमा कीचन चैनल को जरूर जरूर लाइक कीजिए, थैंक्यू